हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आपका स्वागत है PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE के यूट्यूब चैनल पर। मैं प्रोफेसर रंजना श्रीवास्तव एक बार फिर उपस्थित हुई हूँ समाजशास्त्र के नया टॉपिक लेकर। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बगल में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी सभी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके। साथियों, आज हम चर्चा करेंगे बीए सेकेंड ईयर समाजशास्त्र में टॉपिक मद्यपान के विषय में। आज का टॉपिक है मद्यपान। मद्यपान का अर्थ, मद्यपान का अर्थ बताते हुए फेयर चाइल्ड ने लिखा है कि शराब की असामान्य बुरी आदत ही मद्यपान है। महात्मा गांधी जी ने मद्यपान के विषय में कहा था कि शराब की लत शारीरिक, मानसिक, नैतिक और आर्थिक रूप से मनुष्य को बर्बाद कर देती है एवं शराब के नशे में मनुष्य दुराचारी बन जाता है। शराब एक ऐसी बुरी आदत है जिसकी वजह से शराब पीने वाले व्यक्ति के स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ता है और इस आदत से उस व्यक्ति का पूरा जीवन अस्त व्यस्त हो जाता है। अत्यधिक मद्यपान से स्मरण शक्ति समाप्त हो जाती है और अपनी इच्छाओं का दमन करने की योग्यता समाप्त हो जाती है। शराब पीने वाला व्यक्ति दूसरों के हाथों का खिलौना बन जाता है। मद्यपान की परिभाषा विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार मद्यपान का तात्पर्य मद्यता, मद्य मतलब नशा करने वाले व्यक्ति से है, जो शराब पर इतना निर्भर हो जाता है कि जिससे व्यक्ति का मानसिक तथा शारीरिक स्वास्थ्य, सामाजिक संबंध और आर्थिक अस्त व्यस्त हो जाता है। मद्यपान शराब पीने के कारण, पहला, मानसिक चिंता। समाज में कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जिन्हें अपने परिवार, अपने बच्चों की बहुत अधिक चिंता हो जाती है। इस कारण वे लोग अपनी मानसिक चिंताओं को दूर करने के लिए मद्यपान यानी शराब का सेवन करने लगते हैं। दूसरा है फैशन। पश्चिम सभ्यता के प्रभाव के कारण सामाजिक जीवन में तेज़ी से बदलाव हो रहे हैं। भारतीय समाज में शराब पीना फैशन सा बन गया है। कुछ लोग शराब पीने को उचित सामाजिक स्थिति का प्रतीक मानने लगे हैं। तीसरा है सामाजिक वातावरण व माहौल। मदिरापान व मद्यपान की लत का एक मुख्य कारण व्यक्ति के चारों ओर के माहौल व वातावरण का है। यदि किसी व्यक्ति, दोस्त, परिवार के सदस्य, आस पड़ोस के लोग मद्यपान के लत के शिकार हैं तो उस व्यक्ति में शराब के सेवन करने की लत का पड़ जाना कोई आश्चर्यजनक बात नहीं है। चौथा, संवेदनात्मक आनंद। यदि आप किसी शराबी से पूछें कि तुम शराब क्यों पीते हो तो उसका जवाब होना उसका जवाब होना आवश्यक है कि वो कहेगा आनंद के लिए। मद्यपान से संवेदनात्मक आनंद प्राप्त होता है। पांचवा, शराब का आसानी से उपलब्ध हो जाना। वर्तमान समय में भी शराब पीने वाले व्यक्ति को बड़ी ही आसानी से शराब मिल जाती है। लगभग हर जगह पाँच से दस किलोमीटर की दूरी पर उसे शराब की दुकान मिल जाती है। यह भी शराब पीने का एक कारण है। छठवां, विघटित व्यक्तित्व वाले लोग। अक्सर देखा गया है कि असंतुलित व्यक्तित्व वाले लोग अपने साथियों और परिवारों के साथ समायोजन नहीं कर पाते। ऐसे लोग सदैव भयभीत रहते हैं। ऐसे लोग मद्यपान का सेवन करने लगते हैं। सातवां, मित्र मंडली। यदि कोई व्यक्ति बुरी संगति के लोगों के प्रभाव में आ जाए या ऐसे साथियों के संपर्क में आ जाए जो शराब मद्यपान का सेवन करते हैं तो व्यक्ति में शराब का सेवन करने की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। मद्यपान के दुष्परिणाम या शराब पीने के नुकसान। मद्यपान के सेवन से होने वाली हानियों को निम्न आधारों पर स्पष्ट किया जा सकता है। मानसिक हानि, शराब या मद्यपान का सेवन करने पर व्यक्ति की विचार, चिंतन और स्मरण शक्ति अवरुद्ध हो जाती है। वह शराब पीकर अनाप शनाप बक, बकने लगता है। मद्यपान के नशे में व्यक्ति इतना चूर हो जाता है कि वह अपना होश भी खो बैठता है। शराब के सेवन से व्यक्ति का दिमाग काम करना बंद कर देता है और वह अपने विवेक का इस्तेमाल नहीं कर पाता है। उसकी सोचने समझने की शक्ति भी नष्ट हो जाती है। शारीरिक स्वास्थ्य की समस्याएँ। मद्यपान का सेवन करने वाले व्यक्ति को अनेक रोग घेर लेते हैं। शराब का अधिक सेवन करने से व्यक्ति को निम्न रोग हो सकते हैं, जैसे पेट का दर्द, कैंसर, तंत्रिका तंत्र का कमज़ोर होना, बेचैनी, सिर दर्द, हृदय रोग, हड्डियों का कमज़ोर होना, मानसिक अस्थिरता, यकृत खराब होना, लीवर खराब होना, हाथ पैरों का कंपन, श्वास गति का तेज होना आदि। भयानक नुकसान शराब का सेवन करने वाले व्यक्ति के शरीर में हो सकते हैं। पारिवारिक विघटन। शराब का सेवन करने वाला व्यक्ति कभी भी अपनी पत्नी और बच्चों को सुख से नहीं रख पाता। शराब के सेवन से पति पत्नी के बीच झगड़े बढ़ जाते हैं। शराबी व्यक्ति अपने परिवार का एक अच्छा सदस्य भी नहीं बन पाता। शराबी व्यक्ति के अपने पड़ोसियों के साथ भी अच्छे संबंध नहीं होते। शराब पीने के कारण घरेलू हिंसा की घटनाओं में निरंतर वृद्धि हो रही है। व्यक्तिगत विकास में अवरोध।
मद्यपान का सेवन करने वाला व्यक्ति कभी भी अपना विकास नहीं कर पाता। शराबी व्यक्ति दूसरों के हाथ का खिलौना बन जाता है। उसकी सोचने समझने की शक्ति समाप्त हो जाती है। ऐसे व्यक्ति चोरी करने, डकैती डालने, बलात्कार करने जैसे अपराध करने को से नहीं डरते। पांचवा, आर्थिक क्षति। शराब पीने वाले व्यक्ति की कार्य क्षमता में कमी आ जाती है। समाज में ऐसे व्यक्ति की प्रतिष्ठा भी बहुत कम होती है। ऐसे व्यक्ति अपने काम धंधे से विमुख हो जाते हैं। ऐसे व्यक्ति जो थोड़ा बहुत भी धन कमाते हैं, वह उसे शराब पीने में ही नष्ट कर देते हैं और अपनी पत्नी और बच्चों का भरण पोषण ठीक प्रकार से नहीं कर पाते हैं। इस प्रकार स्पष्ट होता है कि मद्यपान का सेवन करना एक सामाजिक बुराई है, जिससे समाज की रक्षा करना बहुत ही आवश्यक है। शराब ने ना जाने कितने परिवारों को बर्बाद किया है, ना जाने कितने सीधे लोगों को खराब इंसान बना दिया है। धन्यवाद। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए।